जाह हिंदी स्टुडेंट्स, वेलकम बेक in योर हिंदी क्लास. हिंदी क्लास में आज हम क्या करने वाले हैं? हिंदी क्लास में आज हम रिविजन करने वाले हैं, चंदर बिंदु मात्रा. Are you ready for revision? Yes, सभी बच्चों ने अच्छे से प्रक्टिस की है. चलिए, अब देखते हैं किसने कितनी प्रक्टिस किया है, what is the day today, 14 December 2020, and what is the day, somewhere, कौन सी मात्रा का आज हम रिविजन करेंगे, चांदर बिंदू, बिंदू, मात्रा, कौन सी होती है चांदर बिंदू मात्रा, लाइब देश, ओके, अब हम सबसे पहले कुछ पिच्चर्स देखेंगे, मैं यहाँ पर आपको कुछ पिच्चर्स दिखाऊंगी, उसकी बाद बताओगे आप यह किस चीज की पिच्चर है, बताईए यह क्या है, क्या है यह, आँख, आँख पर कौन सी मात्रा लगी है, चंदर बिंदू मात्रा, यह कौन सी मात्रा है, चंदर बिंदू, जिसको आपको बताया था, वो कहां से बोली जाती है, गले से, आँख, ओके, अब आप बताईए, यह किस की पिच्चर है, दाद नेक्स्ट ये पताईए किसकी पिच्चर है? किस चीज की पिच्चर है ये? बासूरी ऐसे ही आपको कुछ वर्ड्स दिये होंगे जिन पर आपको बताना है कि ये कौन सा वर्ड सही है? आपका कुशन नमबर वन होगा चित्र पहचान कर शब्द लिखे कुशन नमबर टू कवीता की लाइन पूरा करो कवीता की लाइन पूरी करिए कौन सी कवीता है? आपकी मंगल और लगद आपकी कवीता है गाजर गोभी लाया बंदर हात में था एक लाल चुकंदर खू मजे ले लेकर खाया यहां वहां कचरा फैलाया इस कवीता की कुछ पंदिया मैंने वर्क्षिट में दी हैं जो आपको पूरी करनी हैं एक कोशन है हमारा एक और अनेक कोशन धरी है आपका एक और अनेक यू विल जैसे एक और अनेक यू विल राइट बहुवचन एक और अनेक Q4 में आपको सही वर्ड पर सही का निशान लगाना है मत्तब कि दो वर्ड दिये हैं वहां पर जैसे चीटी और चीटी तो आपको देखना है कौन सा वर्ड सही है और कौन सा वर्ड गलत है Q5 में आपको चंदर बिंदु मात्रा वाले 5 शरीर क्यंगों के नाम लिखने है Q6 में आपको कुछ नए वर्ड्स बनाने है और Q7 में आपको राइटिंग करनी है देखिए, this is your worksheet Q1, चित्र पहचान कर शब्द लिखो Q2, कवीता पूरी करो Q3, एक और अनेक Q4, सही शब्द पर सही का निशान लगाई है It means right का निशान लगाई है Q5, चंदर बिंदु मात्रा वाले 5 शरीर के अंगों के नाम लिखिए Q6, नए शब्द बनाओ जैसे पाँ, गाँ, छाँ You will write here Now, Q7, Q7 में आपको 4 ताइम ये राइटिंग करनी है You will do this work in your notebook And after completing your worksheet, you will send me the pick Okay, we will meet in next class